कार मैं आर्थे सिंग आप देख रहे हैं न्यूस लेवन भारत और खबरों की शुरुआत करते हैं और बड़ी खबर इस वक बुकारों से आ रही है जहां चास्ट के दो गोदाम में भीशन आग लग गई है काफी भीड भाड़ वाले इलाके में हैं ये दोनों दुकाने जहा पर ये आग लगी है आग किस वज़े से लगी इसका पता नहीं चल पाया है हाला कि फायर ब्रिगेट की दो गाड़िया मौके पर मौचूद है और आग बुझाने की कोशिशे चल रही है रहाश्य इलाका है ये भीड भाड़ वाला इलाका जिसकी वज़े से आग लगने प पर अफ्रात अफ्री मच गई हाला कि फायर ब्रिगेट की गाड़ियां मौचूद है आग बुझाने की कोशिशे चल रही है ये चास का ये मामला जहां पर दो गोदाम में आग लगी है और ज्यादा जानकारी लेते हैं सायोगी सुरेंद्र से इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े वे हैं सुरेंद्र कैसे लगी ये आग और क्या आग पर काबू पाया गया अब तक पर काबू नहीं पाया जा सका है और फुल पर दमकल गाड़िया मोक्रे पर पहुची है और आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है लेकिन मैं आग आग लगी है और इसकी दो गुदाम है दोनों गुदाम में पुरी तरह से आग लगा है और सबसे बड़ा बात है कि जिस रास्ते में आग लगी है दोनों तरफ दुखाने है लगबक 50-60 दुखाने है और आने जाने का जो रास्ता है काफी पतला जिसे दमकल गाड़िया भी नहीं पहुच पारी है जिसे पानी का भी प्रेसर नहीं है लेकिन जो आग लगी की अब वो नहीं पाया जा सका जी शुक्रिया सुरेंद्र तमाम जानकारी के लिए नसर बनाए रखे और भी अपडेट साफ से लेंगे तो ये बुकारो चास की घटना जहां पर दो गोदाम में आग लगी है और ये इलेक्ट्रोनिक्स की इलेक्ट्रोनिक्स गोदाम है दोनो गोदाम जहां पर ये आग लगी है अब तक ये पता नहीं चल पाया है कि आग कैसे लगी हाला कि काफी नुकसान की आश्रंका जताई जारी है इस अगला की में